तो दोस्तों Nokia के जो mobile phone आते थे पहले black and white वाले नहीं नहीं रुख जाएए ये O General AC का ही वीडियो है आपको O General AC के बारे में ही मैं बताऊंगा लेकिन O General Air Conditioner के बारे में सोचते ही mind में पता नहीं क्यों Nokia के पुराने वाले black and white phones याद आ जाते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका O General या फिर खहलीजिए General के जो Air Conditioners हैं जो आपके Nokia के उन black and white phones की तरह हैं जो आपके छट पर से नीचे गिर जाए या washing machine में से वो घूम जाए उसके बाद भी सुखाने के बाद या assemble करने के बाद आप दोबारा यूज कर लेते थे नीचे comment करके बताईएगा आपके Nokia के वो पुराने वाले phones के साथ क्या experience रह चुके हैं पढ़ने में बहुत ही मज़ा आएगा लेकिन जो General के जो Air Conditioners हैं वो भी बिलकुल ऐसे ही हैं बिलकुल rugged Air Conditioners बिलकुल solid और maintenance बहुत ही कम इनकी आप जितना मर्जी जैसे मर्जी यह AC हैं कि खराब ही नहीं होते हैं आपके जो General के AC हैं यह एक proper cooling करने के लिए आपके Air Conditioners हैं बिलकुल no frills Air Conditioners इसमें आपको बहुत सारे smart features यह वो ताम जाम तो नहीं मिलेंगे लेकिन इसमें आपको proper serious cooling और cooling ही मिलेगी इनकी जो maintenance है service है बहुत कम करवानी पड़ती है हा सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा बने रहे हैं हमारे साथ इस वीडियो में आपको ओर General के Air Conditioners के बारे में सब कुछ पता चलेगा लेकिन जो लोग नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा ताके इस तरह की वीडियो आप लोगों को मिलते रह हैं दोस्तों अगर आपके कुछ दोस्त या जान पचान वाले Middle East Countries में रहते हैं तो उनसे अगर आप पूछते हैं कि यार हमें कौन सा AC लगवाना चाहिए तो no doubt वो आपको ओ General का नाम जरूर बताएंगे तो General के जो Air Conditioners हैं ये आपके Middle East Countries जैसे की दुबई, बहरेन या फिर इस टाइब की जो भी आपकी Arab Countries है, Middle East टाइब की Countries है, जहां पे गर्मी बहुत जादा पड़ती है, all year round आपकी mostly गर्मी ही रहती है और 45 degrees C से उपर का Temperature रहता है, यानि की High Ambient Temperature रहता है, ऐसे Countries में आपके General के ACs बहुत काम्याब हैं, बहुत सक्सेस्फुल हैं, जो General के ACs हैं, AC countries में वो one of the highest selling air conditioners है, क्योंकि ये एक no frills air conditioner, यानि की कोई ताम जाम नहीं, प्रॉपर जब बात आती है, cooling की, तो ये air conditioner आपको deliver करते हैं, और harsh से harsh environment में, harsh से harsh weather में भी ये आपको deliver करते हैं, तो जब बात आती हैं, बहुत सरे smart features की, जैसे की Wi-Fi control वगारा, तो वो आपको LG के air conditioners में, डाइकेन वगारा में आपको भरे पड़े मिल जाएंगे, लेकिन जब बात आती है, general के air conditioners की, तो आपको ये सब smart features हो सकता है, ना मिलें, लेकिन आपको एक ऐसा air conditioner मिलेगा, जो आपकी जो cooling की need है, वो बिल्कुल perfect तरीके से satisfy भी करेगा, और जिसकी maintenance की आपकी cost बहुत कम, इसलिए आएगी, क्योंकि ये जो air conditioners है, सालों साल तक आपका साथ देते रहते हैं, आप अगर Middle East countries को देखें, तो वहाँ पे ना सिर्फ बहुत सादा गर्मी रहती है, बलकि वहाँ पे धूल भरी आंधी, धूल भरी आंधी से पता नहीं क्यों मुझे खून भरी मांग याद आई, बड़ अनिवेज, धूल भरी आंधी यां ऐसे जगों पे चलती रहती हैं, और इन धूल भरी आंधी के कारण, आपके जो air conditioner हैं, ये काफी जादा damage होने के chances रहते हैं, इनके जो outdoor unit हैं, उनकी तो भीया हालत बिलकुल खराब होती है, क्योंकि ऐसे weather को ये outdoor units झेलती हैं और फिर survive करती हैं, एक दो साल नहीं बलकि 10 साल, 15 साल तक ये air conditioner survive कर जाते हैं, ऐसा ही आपके ये air conditioner इंडिया में भी बहुत अच्छा survive करते हैं, इंडिया में भी इनकी performance बहुत अच्छी है, बट जब बात आती है आपके features की, तो आपको बहुत ही limited features in air conditioners में मिलेंगे, आपको general की air conditioners, window air conditioners मिल जाएंगे, split मिल जाएंगे, inverter, non inverter, cassette air conditioners, हर type के AC आपको general में मिल जाएंगे, लेकिन आपको इनकी online presence बहुत कम मिलेगी, online आपको Amazon वगारा से कुछ options मिल सकते हैं, नीचे description box में मैं दे रहा हूं, लेकिन वो बहुत सारे options नहीं है, generally आपको general के अगर air conditioners खरीदने हैं, तो आपको इनके shop में जाकर ही खरीदना पड़ेगा, तो general basically एक Japanese brand है, basically Fujitsu company का ये एक brand है, और इसके अगर आप features की बात करें, तो इसमें आपको ऐसे air conditioners में मिल जाएंगे, जो आपको hot and cold दोनों का experience दे सकते हैं, यानि कि गर्मियों में वो आपके room को chill कर देंगे, और सर्दियों में आपके room को वो heater का काम भी करेंगे, तो basically सर्दियों में क्या होता है, ये air conditioners अपने air conditioning cycle को उल्टा करके चलाते हैं, ताकि आपके जो heating है, वो आपके घर के अंदर हो, और old general के air conditioners में आपको एक human sensor भी मिल जाता है, यानि कि ये भी sense कर लेते हैं कि आपके room में कितने लोग मौजूद हैं, अगर आपके room में बहुत कम लोग मौजूद हैं, तो ये air conditioner उसी हिसाब से चलते हैं, अगर आपके room में बहुत जादा लोग मौजूद हैं, यानि कि air conditioning का load काफी जादा है, तो उस हिसाब से ये जादा speed में जादा लोड लेकर चलते हैं या फिर अगर आपका रूम खाली है तो यह एर कंडिशनर अपने लोएस्ट स्पीड में बिल्कुल पावर सेविंग मोड में यह चलते हैं तो यह सब फीचर आपको इस एर कंडिशनर में मिल जाएंगे बेसिक आपको डस्ट फिल्टर पीम 2.5 अब पने और योडिया यह आपको इस एर कंडिशनर में मिल जाएंगे, जो इन एर कंडिशनर के जो जो पैनल सोते हैं जो इंडोर योनिट और आट्डोर रिए मतार होते हैं बहुत ही अच्छे रगड पलस्टिक के वह बने होते हैं और इनके जो ऑपोरेटर और कंडिनसर coils की जो density होती है वो जाधा होती है pure copper condenser coils आपको मिलेंगे जो की अंदर से proper तरीके से grooved भी होंगे ताकि gas की फैलावट बहुत बढ़िया तरीके से हो और बहुत अच्छी तरीके से cooling की efficiency निकल के आए प्लस इसके साथ ही साथ आपको coils की जो density है वो भी condenser और evaporator में दोनों में जाधा मिलेगी आपको general के air conditioners में आपको dual rotary twin cylinder compressors मिल जाते हैं जोई कि दो cylinder वाले compressor होते हैं और dual rotary compressor होते हैं और जनरल में मिल जाता है लेकिन अगर आप features की बात करें तो इसमें आपको auto restart feature आपको इसमें self diagnosis feature जो आपके AC में कोई भी problem आती है तो एक error code आपके remote में display हो जाता है वो सब feature भी आपको इसमें मिल जाते हैं लेकिन आपके बहुत जादा ताम जाम वाले जो आपके features हैं जैसे की wifi connect या फिर google assistant support Alexa support ये सब कुछ आपको general के air conditioners में मिलने के chances बहुत ही कम है basically general के air conditioners आपके cooling पे ही focus करते हैं और आपको एक तन का डेड़ तन का दो तन का तीन तन का आपको tonnage में भी ये AC बहुत सरे varieties आपको मिल जाएंगे तो यही basically general के air conditioner के pros यानि की positives है अब हम आ जाते हैं इन air conditioners की cons की तरफ यानि की negatives की तरफ दोस्तो negatives में भी in air conditioners में कुछ बहुत ही बड़े-बड़े negatives हैं अगर ये air conditioners as a machine perfect है आपके cooling solution के लिए तो एक बहुत बड़ी problem ये है कि इनकी service बहुत ही खराब है इनकी customer satisfaction इनकी जो customer support है वो बहुत ही खराब है आपको maximum reviews आप online देख भी करेंगे तो आपको ओ जनरल के air conditioner की हर कोई यही बताएगा कि service की quality बहुत खराब है इनके technicians को proper तरीके से machine को handle भी नहीं करना आता और इनके जो customer care center है वहाँ पे call करेंगे तो इनको customer को भी सही तरीके से handle करना नहीं आता है तो ये काफी जादा problem है इनके servicing में हो सकता है क शायद इसलिए इनके servicing में बहुत जादा focus नहीं डाला है लेकिन मेरे हिसाब से product को खरीदने के बाद उसकी after sales service भी बहुत important होती है तो बहुत important है कि आप कोई भी AC कोई भी product खरीदें अब ये ज़रूर ध्यान रखें कि इसकी after sales service कैसी है बाकी एक negative अगर आप देखें इस general के जो air conditioners हैं उनकी maintenance cost भी दोस्तों जादा आती है क्योंकि वो general के air conditioners थोड़े से complex होते हैं इनकी जब भी आप servicing मगारा करवाते हैं तो आपकी जो cost है वो जादा आती है हाला कि आपको बहुत जादा इनकी maintenance की ज़रूरत नहीं पड़ती लेकिन एक machine है कभी भी खराब हो सकती है तो इसी लिए maintenance की ज़रूरत जब भी आपको पड़ेगी तो आपका खर्चाप थोड़ा सा extra होने वाला है तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए as a machine बहुत ही अच्छे हैं ये लेकिन service की इनकी कुछ problems है market में तो अगर आपके पास एक अच्छा technician है जो आपके AC का स एपिसोड नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर दीजेगा मिलते हैं अगले एपिसोड में किसी नए product के साथ या फिर किसी नए comparison के साथ तब तक के लिए सुदीप signing off